नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल गुरु ज्ञान अर्ट्स में। सो फ्रेंड, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा trapezium. Trapezium फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है CTET पॉइंट ऑफ व्यू से। हर बार इस टॉपिक से आपको CTET के अंदर एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स अभी तक 2014 से लेकर 2019 तक जो भी अभी तक trapezium के क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चनों को हमने इस वीडियो के अंदर कवर किया है। सो फ्रेंड आपको करना क्या है, इस वीडियो को कंप्लीट देखना है और इस वीडियो को देखने के बाद अगर CTET 2020 के अंदर कोई भी आपसे trapezium पे बेस्ड कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप उसे बहुत ही आसानी से सोल्व कर लोगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज की वीडियो। हाँ जी फ्रेंड, क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले trapezium के बारे में समझ लेते हैं थोड़ा सा। Trapezium होता क्या है कि it is a type of quadrilateral, ठीक है, in which a pair of opposite sides are parallel. ठीक है, जैसा कि आपको इस डायग्राम के अंदर दिख रहा है कि यह एक क्वाड्रिलेटरल का प्रकार होता है जिसके अंदर एक pair of opposite side parallel होती है। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो जो AD है वो किसके पैरेलल है, AD parallel to BC। ठीक है फ्रेंड्स, अब मोस्टली जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो उसके एरिया रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि हमने इस वीडियो के अंदर कवर किए हैं। ठीक है, अब इसका कैसे हम इस trapezium का एरिया निकालेंगे वो चलिए देख लेते हैं। फ्रेंड्स इसका एरिया हम बहुत ही डिफरेंट तरीके से और बहुत ही आसान तरीके से यहाँ पे निकालने वाले हैं। जैसे कि अभी तक आपने देखा होगा जो trapezium का एरिया निकालते हैं उससे एकदम अलग टाइप से हम इसका एरिया निकालेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, जो कि बहुत ही आसान होगा। तो इसका एरिया हम कैसे निकालेंगे चलिए देखते हैं। देखो फ्रेंड्स, मैं क्या करता हूँ, ये मेरे पास ए बी सी डी एक trapezium है। ठीक है, मैं यहाँ से बी डी डायगोनल क्या कर देता हूँ, ड्रा कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ से जैसे मैंने बी डी डायगोनल ड्रा किया, अब ये दो ट्रायंगल के अंदर डिवाइड हो गया। अगर मैं इन दोनों ट्रायंगल का अगर मेरे को एरिया पता चल जाए तो इन दोनों को जोड़ने के बाद मैं आसानी से trapezium ए बी सी डी का एरिया निकाल सकता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब मैं क्या करता हूँ, जैसे ही मैंने यहाँ से डायगोनल ड्रॉ किया, अब डी से मैं क्या करता हूँ, एक परपेंडिकुलर ड्रा करता हूँ बी सी पे। डी से मैंने परपेंडिकुलर ड्रा कर दिया जो कि हो गया डी ई, ठीक है, बी सी बेस के ऊपर। और इसी तरीके से मैं बी वर्टेक्स से एक परपेंडिकुलर ड्रा करता हूँ। बी से मैंने परपेंडिकुलर ड्रा किया जो कि ए लाइन को आगे बढ़ाने पे एफ पॉइंट पे मिलता है। ठीक है, ये मैंने यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रा कर दिया। ठीक है फ्रेंड्स, ए डी जो है हमारे पास, इसको मैं ए नाम दे देता हूँ। ठीक है, ए डी साइड को मैंने ए नाम दे दिया और बी सी इस कंप्लीट साइड को मैं बी नाम दे देता हूँ। बी सी इस कंप्लीट साइड को मैंने बी नाम दे दिया। ठीक है फ्रेंड्स, और ये क्या हो जाएगी, दो परपेंड दो पैरेलल लाइंस के बीच की डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, जिसको मैंने एच नाम दे दिया। ठीक है, और ये भी क्या रहेगी मेरे पास, एच ही रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि ये दो पैरेलल लाइन के बीच की डिस्टेंस है और पैरेलल लाइंस के बीच की डिस्टेंस आपको पता है ऑलवेज सेम होती है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, अगर मेरे को एरिया चाहिए trapezium ए बी सी डी का, तो मैं क्या करता हूँ, मैं निकालता हूँ पहले area of triangle A B D का, ए बी डी का plus area of triangle B D C का। ठीक है, इन दोनों को अगर मैं जोड़ दूंगा तो मेरे पास किसका एरिया आ जाएगा, एरिया आ जाएगा मेरे पास trapezium का, area of trapezium A B C D. ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ ए बी डी क्या हो जाएगा, हाफ इंटू बेस, बेस क्या है मेरे पास ए इंटू हाइट एच, ठीक है, प्लस ए बी डी सी का क्या हो जाएगा, हाफ इंटू बेस क्या है इसमें, बेस है हमारे पास बी, ठीक है, इंटू हाइट क्या है इसकी एच, तो यहाँ से मैं हाफ इंटू एच कॉमन आ जाएगा हमारे पास, और यहाँ पे हमारे पास बचेगा ए प्लस बी। ठीक है फ्रेंड्स, जो कि हमारे पास क्या आ जाएगा, एरिया आ जाएगा ऑफ trapezium A B C D, जो कि होता है हाफ इंटू डिस्टेंस, एच क्या है, distance between two parallel lines into sum of two parallel lines, जो कि ए और बी है इनका सम। ठीक है फ्रेंड्स, सो आई होप अभी आपको बहुत ही आसानी से समझ में भी आ गया होगा कि कैसे हम बहुत ही आसानी से एरिया निकाल सकते हैं trapezium ए बी सी डी का। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी पे बेस अभी कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे। आई होप इन सभी को आप बहुत ही आसानी से, अगर आपके पास CTET के एग्जाम में आते हैं तो उनको बहुत आसानी से आप कर दोगे। तो अभी बढ़ते कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की तरफ। हाँ जी फ्रेंड, हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, the area of trapezium shape field is 720 metre square. ठीक है, the distance between two parallel sides is 20 metre and the length of one parallel side is 35 metre, then the length of the other parallel side is. इसने क्या कहा है कि भाई हमें जो एरिया दे रखा है इसने, हमारे पास एक trapezium शेप फील्ड है, उसका एरिया इसने दे दिया 720 मीटर स्क्वायर। ठीक है, अब उसने दे दिया जो distance between two parallel sides, मतलब कि इसमें पैरेलल साइड कौन सी है, डीसी और ए बी, इनके बीच का डिस्टेंस, मतलब कि ये हाइट दे रखी है उसने, ये हाइट कितनी दे रखी है, एच कितना हो जाएगा हमारे पास 20 मीटर। ठीक है, एरिया हमारे पास हो गया कितना 720 मीटर स्क्वायर, और अभी इसने दे रखा है कि length of one of the parallel side is 35 metre, तो किसी कोई सी भी पैरेलल साइड की हम लेंथ मान सकते हैं, हम डीसी की मान लेते हैं, ये हो गई हमारे पास 35 मीटर। ठीक है, तो अभी हमें दूसरी पैरेलल साइड जो है उसकी लेंथ फाइंड करनी, तो इसको हम एक्स मान लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको पता है जो एरिया ऑफ trapezium होता है वो क्या होता है, एरिया ऑफ trapezium होता है half into height into sum of two parallel side, sum of two parallel sides. ठीक है फ्रेंड्स, तो बस इस फॉर्मूले में हम इसको रख देंगे, हमारे पास हमारा आंसर आ जाएगा। एरिया कितना है हमारे पास 720 is equal to one by two H, height कितनी है हमारे पास 20, ठीक है, इंटू भाई एक साइड तो हमें पता है 35 है, दूसरी साइड हमें नहीं पता, उसको हमने एक्स मान लिया। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ से 0 से 0 कैंसिल हो गई, ठीक है, 2 से 2 कैंसिल हो गया, ये यहाँ पे बचा हमारे पास 72 is equal to 35 plus x, और यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास थर्टी सेवन, ठीक है फ्रेंड्स। तो थर्टी सेवन जो होगी वो हमारे पास दूसरी पैरेलल साइड की लंबाई होगी, ठीक है फ्रेंड्स। सो आई होप ये अभी आपको समझ में आ गया होगा, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन थ्री। सो अभी बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी फ्रेंड, हमारा जो next question, the perimeter of a trapezium is 58 centimetre. यहाँ पे इसने इसका पेरीमीटर दे रखा है जो कि है 58 सेंटीमीटर, ठीक है। And sum of its non parallel sides is 20 centimetre. भाई नॉन पैरेलल साइड कौन सी है, ए डी एंड सी बी, ठीक है। तो इसका सम दे रखा है, ए डी का प्लस सी बी का सम इसने दे रखा है कितना, 20 सेंटीमीटर, ठीक है। And the area is 152 centimetre. यहाँ पे इसने एरिया दे रखा है, एरिया कितना है हमारे पास, एक सौ बावन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। Then the distance between the parallel sides, तो अभी हमें distance between the parallel sides बताना है। इसका मतलब है कि हमें जो ये हाइट है ये हमें एच बताना है कि एच कितना होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखो पेरीमीटर क्या होता है भाई, पेरीमीटर क्या होता है, sum of the length of all the boundary, ठीक है। जो trapezium है उसकी सभी बाउंड्री की जो लेंथ है उसका सम क्या होगा हमारे पास, पेरीमीटर होगा। हमें दो का तो सम दे रखा है, ठीक है, दो साइडों का तो सम दे रखा है जो नॉन पैरेलल थी, जो पैरेलल साइडों का सम और बचा हमारे पास। तो ये हम आसानी से निकाल सकते हैं कि पेरीमीटर क्या होगा भाई। पेरीमीटर होता है sum of, sum of parallel sides plus sum of non parallel sides, non parallel sides, ठीक है। तो ये इसका पेरीमीटर होगा trapezium के केस में, ठीक है। तो पेरीमीटर कितना दे रखा है, 58 is equal to sum of non parallel side कितना दे रखा है, 20, प्लस यहाँ से हम सम ऑफ पैरेलल साइड्स निकाल सकते हैं आसानी से, ठीक है। क्योंकि एक बार अगर हमें सम ऑफ पैरेलल साइड्स पता चल गया तो बहुत आसानी से हम इसकी हाइट भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा 38 is equal to sum of parallel sides, sum of parallel sides आ गया 38। अब 38 सम ऑफ पैरेलल साइड्स आ गया। अभी एरिया भी हमें पता है, एरिया कितना है 152 is equal to half into H हमें निकालना है, into sum of parallel sides आ गया 38। तो ये आ गया दो एकम दो, दो एकम दो, दो निम अठारह, उन्नीस, उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस आठ है एक सौ बावन, ठीक है। तो यहाँ से एच आ गया हमारे पास, हाइट आ गई 8 सेंटीमीटर, जो कि हो गया distance between two parallel lines H, ठीक है, जो कि 8 सेंटीमीटर, जिस जो कि हो जाएगा हमारा राइट आंसर ऑप्शन सेकंड, ठीक है फ्रेंड्स। सो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। ऐसे क्वेश्चन अभी आपको आगे भी एग्जाम के अंदर देखने को मिल सकते हैं। सो फ्रेंड बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी फ्रेंड, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the perimeter of trapezium is 104 centimetre. यहाँ पे इसका पेरीमीटर दे रखा है जो कि 104 सेंटीमीटर है, ठीक है। The length of its non parallel sides are 18 centimetre and 22 centimetre. यहाँ पे इसने लेंथ दे रखी है नॉन पैरेलल साइड्स की, ठीक है, जो कि हम मान लेते हैं कि लेट जो ए डी जो है वो हमने मान ली 18 सेंटीमीटर की है ठीक है, और बी सी जो है वो कितने की मान ली, 22 सेंटीमीटर की, ठीक है। यही दो नॉन पैरेलल साइड है हमारे पास, ठीक है। And its altitude is 16 centimetre, मतलब कि जो हाइट दे रखी है वो 16 सेंटीमीटर दे रखी है, ठीक है friends. The area of the trapezium, अभी हमें trapezium का एरिया बताना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो एरिया निकालने के लिए हमें क्या चाहिए होता है, half into base, sorry half into height into sum of two parallel sides चाहिए होता है। अगर हमें sum of two parallel sides मिल जाए तो हम बहुत ही आसानी से क्या निकाल सकते हैं, एरिया निकाल सकते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, अब मैंने आपको बताया था पेरीमीटर क्या होता है। पेरीमीटर होता है sum of the parallel sides plus sum of two non parallel sides, ठीक है। तो जो कि अभी सम ऑफ पैरेलल साइड्स है हमारे पास A B plus C D, ठीक है, plus sum of non parallel side कितना है हमारे पास, 22 प्लस 18 40, ठीक है। और पी हमारे पास कितना दे रखा है, 104 is equal to A B plus C D, ठीक है, प्लस 40। तो यहाँ से हम आसानी से A B plus C D निकाल सकते हैं। A B plus C D कितना आ जाएगा हमारे पास, 64, ठीक है। अब हमें पता चल गया sum of two parallel sides पता चल गया। अभी हम बहुत ही आसानी से इसका एरिया भी निकाल सकते हैं। तो एरिया क्या हो जाएगा हमारे पास, एरिया हो जाएगा हाफ इंटू हाइट, हाइट जो कि है 16 into sum of parallel sides जो कि है 64, ठीक है। दो एकम दो, दो आठे सोलह, ठीक है, जो कि हो गया आठ चौक बत्तीस, आठ छः अड़तालीस और तीन इक्यावन, पाँच सौ बारह सेंटीमीटर स्क्वायर जो कि इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, जो कि इसका एरिया हो जाएगा trapezium ए बी सी डी का, ठीक है फ्रेंड्स, जो कि हो गया हमारे पास हमारा right answer option second. So I hope ये क्वेश्चन अभी आपको समझ में आ गया होगा। सो फ्रेंड, इस टाइप के क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे जो भी CTET 2020 की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हमारी एक छोटी सी वीडियो थी trapezium के ऊपर, आई होप ये आपको पसंद आई होगी। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो आपको क्या करना है, इस चैनल को लाइक करना, इस वीडियो को लाइक करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, उस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच शेयर करना है। सो फ्रेंड मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।